हाथरस हादसे पर बड़ी खबर आ रही है। इस हादसे में 121 लोगों की मौत की जांच के मामले में न्यायिक आयोग ने जिन चश्मदीदों से बात की, उनमें से कुछ चश्मदीदों को ABP news ने खोज निकाला है। ABP news के रिपोर्टर बिलाल ने चश्मदीदों से बात की तो खुलासा यह हुआ कि बाबा ने मंच से कहा था कि मेरे चरणों की रज से, धूल से आपके दुख, दर्द और कष्ट दूर हो जाएंगे। इसके बाद जब बाबा निकला तो लोग उसके पीछे दौड़ पड़े, फिर हादसा हुआ। चश्मदीदों के बयानों के मुताबिक बाबा ने चरण रज से भक्तों को उकसाया था वो लेने के लिए, जिसके बाद भगदड़ हुई है। 34 चश्मदीदों के बयान दर्ज किए गए हैं और ABP news ने भी इन लोगों से बातचीत की है।
हाथरस भगदड़ घटना की जांच कर रही न्यायिक आयोग की टीम प्रत्यक्षदर्शियों और स्थानीय लोगों के बयान दर्ज कर रही है। इनमें से एक प्रत्यक्षदर्शी ABP news के साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। सर, सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए और क्या आपसे न्यायिक आयोग की टीम ने आपका बयान दर्ज किया है?
मेरा नाम अवनीश कुमार है। जिस टाइम बाबा वहां से निकले, प्रोग्राम खत्म करने के बाद अपने काफिले के साथ निकले, तो जिस जगह से उन्होंने रूट डाइवर्ट करके निकाला गया बाबा को, उसी टाइम वहाँ की पब्लिक जो भी थी, उनके सेवादार थे और ब्लैक कमांडो के तौर पे थे कुछ लोग और आम जनता, उनकी रजधूल लेने के लिए उन्होंने उससे गाड़ी निकलने से पहले ही वहाँ पर अपना माथा टेक लिया था। आस्था के प्रति अपना सर झुकाए खड़े हुए थे। पांडाल से जैसे पब्लिक निकली, जो लोग झुके हुए थे आस्था के स्तर से, उन पर पब्लिक चढ़ती गई, पीछे से रेला लगा। काफी मात्रा में इकट्ठे लोग थे और उनके ऊपर जब दब गए, वहां पर एक फायर मशीन, उस मशीन ने उन लोगों के ऊपर कुछ प्रेशर पानी का डाला, तो वहां पर जो गड्ढा था उस पर और फिसलन हो गई। इस हिसाब से लोग और ज्यादा वहां गिरना चालू रहे। हालांकि उन्होंने इस हिसाब से डाली कि जो अचेत अवस्था में अगर इस पर पानी डाल दिया तो ये कुछ होश में आ जाए।
सर, आपका नाम क्या है और आपने न्यायिक आयोग के सामने अपना बयान दर्ज कराया है?
जी, मेरा नाम राजेश प्रताप सिंह है।
क्या क्या पूछा, सिलसिलेवार तरीके से बताइए कि क्या क्या सवाल न्यायिक आयोग की ओर से पूछे गए।
जी, सबसे पहले उन्होंने पूछा आप मौजूद थे? मैंने हाँ थे। आप कितनी दूर थे? मैंने की घटना स्थल से सिकंदराऊ की तरफ 70-80 मीटर पीछे से।
जब जहां से भगदड़ मची।
जी सर।
हाँ, फिर इसके बाद अगला सवाल।
फिर उन्होंने अगला सवाल ये पूछा कि घटना कैसे हुई और किन की कमी थी? तो हमने कहा उसमें आयोजकों की और उनके जो सेवादार थे उनकी कमी थी। उनकी कमी से ये घटना आए, जो सेवादार थे उनकी कमी से ये घटना घटी। अगर वो सूझबूझ का अपना परिचय देते तो ये घटना नहीं घटती। जैसे स्वामी जी ने मंच से स्वयं ये कहा कि मेरी चरण रज से आप सबके कष्ट दूर हो जाएंगे।
अच्छा, ये खुद स्वामी ने बोला, मतलब भोले बाबा ने बोला।
ये स्वामी जी प्रवच जी हाँ, भोले बाबा जो हैं, जो सूरजपाल भोले बाबा जी हैं, उन्होंने मंच से ये कहा कि मेरी चरण रज से आपके सभी कष्ट दूर हो जाएंगे, आपकी सभी विपदा दूर हो जाएंगी। तो उस जब वो निकल के गए तो उनकी इस बात को लोगों ने, महिलाओं ने और पुरुषों ने जो सुना तो उनकी चरण रज लेने के लिए पीछे पीछे भीड़ चली। भीड़ जब चली तो वहां के सेवादारों ने डंडा से उनको रोकने का प्रयास किया। जब डंडा से उनको रोकने का प्रयास किया तो पीछे इधर से इन्होंने प्रेशर लगाया, पीछे से जब भीड़ का प्रेशर पड़ा तो वो डंडे फंडे से हट गए और भीड़ मतलब बेकाबू हो गई और वो एक दूसरे को चढ़ते हुए निकल गए और भोले बाबा वहां से चले गए। अगर वहां पर पुलिस प्रशासन को अंदर जाने की अनुमति ये दे देती कमेटी तो शायद ये घटना नहीं होती।
ब्रिज जी, सबसे पहले तो ये बताइए कि आप वो शख्स हैं जिससे न्यायिक आयोग की टीम ने बयान दर्ज करवाए?
Yes sir.
अच्छा, क्या सवाल पूछे न्यायिक आयोग ने?
न्यायिक आयोग ने हमसे जो है कि आप वहाँ पे थे, मैं यहाँ सर हम थे कि कितनी दूरी पे थे? मैं सर करीब 70-75 मीटर दूरी पर थे। कि क्या देखा आपने? हमकी सर वहाँ से जो है भाषण में ये कहा जा रहा था कि आप लोग मेरी रज लेक छू करके माथे से लगा करके करें तो आपका सब दुख, जो दुख दूर नहीं हो सकता वो दुख दूर हो जाएगा। और जो है भोले बाबा वहां से चले आ रहे थे।
कौन ये कह रहा था मंच से कि चरणों की रज लगा लो तो दुख?
ये बाबा कह रहे थे भाषणों में, भोले बाबा।
भोले बाबा।
और हाँ, मैं सुना था।
देखा आपने कि ये भोला बाबा? हाँ, आवाज पहचानते हैं
आप भोले बाबा की पहचान थे। और वहाँ पे कोई स्पीकर के सामने कुछ बोल ही नहीं रहा था, वही खड़े होकर बोल रहे थे, प्रवचन दे रहे थे।
अच्छा, प्रवचन अच्छा, पूरा पूरा बताइए कि क्या कह रहे थे आखिर वो।
जब उन्होंने बोला कि आप लोग यहाँ पे बड़े बड़े दूर दराज से आए हुए हो, दूसरे प्रांतों से आए हुए हो, आप लोगों की बड़ी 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 समस्याएं, अगर आप लोग हमारी हम जाते हैं चलते हैं उसके पीछे बाद की अगर हमारी आप लोग चरण धूल प्राप्त कर लें तो आपके सब दुख दूर हो सकते हैं।
अच्छा, और फिर उसके बाद वो चले गए मंच से।
वो वहां से मंच से उतर के चले गए।
तो जिन चश्मदीदों को आप सुन रहे थे उनसे मेरे सहयोगी बिलाल ने बातचीत की है और बिलाल खुद इस वक्त मेरे साथ जुड़ गए हैं। बिलाल, ये तो बड़ी चौंकाने वाली बात है, ये जो खुलासा हो रहा है। इन चश्मदीदों का साफ ये कहना है कि खुद बाबा ने कहा था कि चरणों की धूल ले लो, मतलब पाखंड की इंतहा, और यही एक बड़ी वजह बनी कि भगदड़ मची है।
बिल्कुल बिल्कुल अखिलेश, देखिए जो चश्मदीद हैं जिन्होंने अपना बयान न्यायिक आयोग की जो 3 सदस्यीय टीम है उनके सामने भी उन्होंने यही बात कही है कि मंच से ये कहा जा रहा था बाबा की तरफ से कि मेरे चरणों की धूल जो है वो लगा लो माथे पे तो दुख दर्द और कष्ट जो है वो नष्ट हो जाएंगे। और उसके बाद जैसे ही बाबा का काफिला जो है वो आगे बढ़ता है, लोग जो है वो उस धूल को लेने के लिए जो है उसके पीछे पड़ते हैं और भगदड़ जैसी स्थिति बनती है। इसके अलावा जो सिलसिलेवार तरीके से जो तीनों चश्मदीद है उन्होंने ये बात एक तो बताया कि पहले भाषण हो रहा था कि धूल लेने के लिए, उसके बाद बताया कि जो पुलिसकर्मी जो यहाँ पर मौजूद थे उन पुलिसकर्मियों को सत्संग सभा के अंदर जाने की इजाजत तक से नहीं दी थी। जो सेवादार और आयोजक है उनकी पुलिसकर्मियों से धक्का मुक्की तक से हुई थी सेवादारों में, और जो कि और बाकी के जो लोग जो आयोजनकर्ता जो है वो यहाँ पर मौजूद थे, पुलिसकर्मी अंदर जाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन उसके बावजूद उन्हें अंदर जाने नहीं दिया जा रहा था। इसके अलावा जो भोले बाबा के जो वकील है एपी सिंह, उनकी तरफ से कल ये बयान जारी किया गया था कि कोई स्प्रे जो है वो डाला गया है 15-16 लोगों की तरफ से। इसके भी खंडन जो है वो चश्मदीद ने साफ तौर पे किया है कि किसी भी तरीके का कोई भी स्प्रे जो है वो उस घटना के वक्त जो है वो नहीं डाला गया था।
जी जी
चश्मदीद का साफ साफ ABP news के कैमरे पे कहना है कि वो शुरू से लेकर के आखिर तक थे, कई घायलों को उन्होंने अस्पताल पहुंचाया लेकिन कहीं भी कोई स्प्रे नहीं डाला गया था।
बिल्कुल बिलाल, देखिए खोजी पत्रकार की तरह आपने काम किया है, इसी तरीके से कुछ और बड़ी खबरें इस पर आप निकालिए ताकि दर्शकों तक इस बाबा की जो हकीकत है वो हम पहुंचा सके।
जी अखिलेश।
और एक सवाल भी है कि ऐसे खुलासों के बाद भी इस बाबा के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाएगी या फिर प्रशासन ऐसे ही बचाता रहेगा।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP live app अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।